आप सभी को जैसी आराम आज हम बनाएंगे माता जी की भोक की ठाली तो इसमें हम बनाएंगे पूरिया और सूजी का हलवा इसके साथ हम बनाएंगे चने तो फिर आईए चली शुरू करते हैं सब चीजे बनाना तो यहां पर मैंने चनों को राद भर पानी भीगो के रख दि हम सूजी का हलवा बना के तियार कर लेंगे तो यहां पर मैने वन फूर्थ कब जितना सूजी लिया है सूजी आप मोटी या बारी कोई सी भी ले सकते हैं तो इसमें सारा जो सूजी, घी और चीनी का रेषवर रहता है वस सब बराबर रहता है तो हम इसमें थोड़ा- तो इसे के साथ में मैं एड़ कर रही हूँ अब एक चमा जितना बैसन भी इसे जो सूची का हलवा बनेगा बहुत ही जादा टेस्टी बनेगा आज हम मेरिया में रखेंगे जिससे कि अच्छे से भुन जाए तो हलवे से बहुत अच्छे खुश्पू आने लग गई है अच् को अच्छ समानों को मिला थेंगे और तो यहाँ पर मैंने कुछ काजु और किष्मिश और वहीं भी से मिक्स कर देंगे अच्छे सेमें मिला देंगी चिनी को मिला देंगे चिनी को Hirori के सूजी का हलवा इस तरह से कड़ाई नहीं छोड़ दें जब सामान अच्छे से मिक्स हो जाए चीनी अच्छे से मैल्ट हो जाए तो हम गैस को बंद कर देंगे तो यह हमारा सूजी का हलवा बनके रही हो चुका है तो अब हम चलते हैं चने की प्रोसेस पे तो यह देखिए हम नमक हम उसमें भी एडकर आता तो उसी साब से मसाले में नमक एड़ करेंगी और पाने डालके पेस्ट बना के तल कि छोडनें तक बक्याएंगी तो मसाले न है deformती trend 받 और दीआ हैं चने चने उने पाने कर्लिए scripture आ आपके साथ से मिला देंगे और इसको ढ़का लगा करें में एक पूरी बनाने की प्रोसेस तो थेल को एक बदा चेक कर लगते हैं तो पूरी अब हम इस घरम तेल में फ्राइब करनेंगे पूरी को हमेशा गरम तेल में ही फ्राइब करना चाहिए जब तिल ठंडा होएगा तो हमारी पूरी अच्छे से फूलेगी नहीं अगर आपने भी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए तो पूरी को हम अच्छे से आगे और पीछे से फ्राई कर लेंगे आपको मेरी रेसिपी कैसे लगती है ये भी मुझे कॉमेंट करके आप जरूर बताईए क्योंकि अगर आपके कॉमेंट आते तो मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है तो दूसरी पूरी को भी हम सेम प्रोसेस से ही फ्राई कर लेंगे अब हम लगाते हैं थाली तो यहां पर हम सबसे पहले पूरी लगाएंगे इसी के साथ में रख देंगे हमारा सूची का हलवा और चने तो यह हमारे माताजी का प्रशाद बनके रेडी हो गया है आपको मेरे आज की भूक की ठाली की रेसिपी कैसी लगे मुझे कमेंट करके आप ज़रूर बताएं तो पिलते हैं नई वीडियो के साथ